ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। राधे कृष्णा भक्तों, मार्गशीर्ष मास महात्म्य की कथा सुनने वाले सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है। राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप पर और आपके संपूर्ण परिवार पर हमेशा बनी रहे। आज हम मार्गशीर्ष मास महात्म्य के सतारवें अध्याय का श्रवण करेंगे। इससे पहले के अध्याय में आपने जाना था कि किस प्रकार गर्ग मुनि जी ने नंद जी के यहाँ पधार कर उन्हें श्री कृष्ण के जन्म का वृतांत सुनाया था। उन्होंने नंद बाबा को वह सारी बातें बता दी थी जो कि भगवान श्री कृष्ण भविष्य में करने वाले थे। अब गर्ग मुनि आगे बताते हुए कहते हैं कि हे नंद, सुनो, माघ शुक्ल चतुर्दशी की शुभ वेला में इन बालकों का संस्कार करो। उस दिन गुरुवार है, रेवती नक्षत्र है, चंद्र और तारा शुद्ध है, मीन के चंद्रमा है, उस पर लग्नेश की पूर्ण दृष्टि है, उत्तम वणिज नामक करण है और मनोहर शुभ योग भी है। वह दिन परम दुर्लभ है, उसमें सभी उत्कृष्ट एवं उपयोगी योगों का उदय हुआ है। इसीलिए पंडितों के साथ विचार करके उसी दिन प्रसन्नतापूर्वक संस्कार कर्म का संपादन करो। ऐसा कहकर मुनीश्वर गर्ग बाहर आकर बैठ गए। नंद और यशोदा को बड़ा हर्ष हुआ और वे संस्कार कर्म के लिए तैयारी करने लग गए। इसी समय गर्ग जी को देखने के लिए गोप गोपियां और बालक बालिकाएं नंद भवन में आई। उन्होंने देखा मुनिश्रेष्ठ गर्ग मध्याह्न काल के सूर्य की भांति प्रकाशित हो रहे हैं। शिष्य समूहों से घिरकर ब्रह्म तेज से उद्भासित हो रहे हैं और प्रश्न पूछने वाले किसी भी सिद्ध पुरुष को वे बड़ी प्रसन्नता पूर्वक गूढ़ योग का रहस्य समझा रहे हैं। नंद भवन की एक एक सामग्री को मुस्कुराते हुए देख रहे हैं और योग मुद्रा धारण किए स्वर्ण सिंहासन पर बैठे हैं। ज्ञानमय दृष्टि से भूत, वर्तमान और भविष्य को भी देख रहे हैं। वे मंत्र के प्रभाव से अपने हृदय में परमात्मा के जिस सिद्ध स्वरूप को देखते हैं, उसी को मुस्कुराते हुए शिशु के रूप में बाहर यशोदा की गोद में देख रहे हैं। महेश्वर के बताए हुए ध्यान के अनुसार जिस रूप का उन्हें साक्षात्कार हुआ था, उसी पूर्ण काम परमात्मा स्वरूप का अत्यंत प्रीतिपूर्वक दर्शन करके नेत्रों से आंसू बहाते हुए वे पुलकित शरीर और मन से भक्ति के सागर में लीन दिखाई देते थे। योगचर्या के अनुसार मन ही मन भगवान की पूजा और प्रणाम किया करते थे।
गोप गोपियों ने मस्तक झुकाकर उन्हें प्रणाम किया और गर्ग जी ने भी उन सबको आशीर्वाद दिया। उसके बाद मुनि अपने आसन पर विराजमान हुए और वे समस्त स्त्री पुरुष अपने अपने घर को गए। नंद ने आनंदित होकर, खुश होकर निकटवर्ती तथा दूरवर्ती सभी बंधुओं के पास शीघ्र ही मंगल पत्रिकाएँ पहुंचाई। इसके बाद उन्होंने दूध, दही, घी, गुड़, तेल, मधु, माखन, तर्क और चीनी के शरबत से भरी हुई बहुत सी नहरें लीला पूर्वक तैयार कराई। इसके बाद उन्होंने अगहनी के चावलों के सौ ऊँचे ऊँचे पर्वताकार ढेर लगवाए। चीरों के सौ पर्वत नमक के साथ, शर्करा के भी साथ, लड्डुओं के साथ तथा पके फलों के सोलह पर्वत खड़े कराए। जौ, गेहूँ के आटे के पके हुए लड्डू, पिंड मोदक तथा स्वस्तिक अर्थात मिष्टान विशेष के अनेक पर्वत खड़े किए गए थे। अब जरा एक नजर नंद जी की तैयारियों पर भी डाल लेते हैं, जो अपने बालक के संस्कारों से पहले उन्होंने करवाए थे। उन्होंने बहुत सारे सुवासित जल के चौड़े चौड़े कुंड भरे गए थे, जिनमें चंदन, अगुरु और केसर मिलाए गए थे। नंद जी ने कौतूहलवश नाना प्रकार के रतन, भांति भांति के स्वर्ण, रमणीय मोती मूँगे, अनेक प्रकार के मनोहर वस्त्र और आभूषण भी पुत्र के अन्नप्राशन संस्कार के लिए संचित किए हुए थे। आँगन को झाड़ बुहार कर सुंदर बनाया गया। उसमें चंदन मिश्रित जल का छिड़काव किया गया। केले के खंभों, आम के नए पल्लवों की बंधन वारों और महीन वस्त्रों से उस आँगन को कौतुक पूर्वक सब ओर से घेर दिया गया। यथास्थान मंगल कलश स्थापित किए गए। उन्हें फूलों और पल्लवों से सजाया गया तथा चंदन, अगुरु, कस्तूरी एवं फूलों के गजरों से सुशोभित किया गया। सुंदर पुष्पहारों और मनोहर वस्त्रों की राशियों से नंद भवन के आँगन को सजाया गया था। ठीक इसी समय संदेश वाहक ने प्रसन्नता पूर्वक आकर नंद राय जी से कहा, प्रभु, आपके भाई बंधु गोपराज एवं गोपगण पधारे हैं। उनमें से कुछ लोग घोड़ों पर चढ़कर आए हैं, कुछ हाथियों पर सवार हैं और कितने ही रथों पर आरूढ़ हो शीघ्रता पूर्वक पधारे हैं। रतनमय अलंकारों से विभूषित कितने ही राजपुत्रों का भी यहाँ शुभागमन हुआ है। पत्नी और सेवकों सहित गिरी भानु जी भी पधारे हैं। उनके साथ चार चार लाख रथ और हाथी हैं। घोड़े और शिविकाओं की संख्या एक एक करोड़ है। ऋषेंद्र, मुनेन्द्र, विद्वान, ब्राह्मण, बंदीजन और भिक्षुकों के समूह भी निकट आ गए हैं। गोप और गोपियों की गणना करने में कौन समर्थ हो सकता है? आप स्वयं बाहर चलकर देखें।
आंगन में खड़े हुए दूत ने जब ऐसी बात कही, तब उसे सुनकर व्रजराज नंद जी स्वयं उन समागत अतिथियों के पास आए। उन सबको साथ ले आकर उन्होंने आंगन में बिठाया और तत्काल ही उनका पूजन किया। ऋषि आदि के समुदाय को उन्होंने धरती पर माथा टेककर प्रणाम किया और एकाग्रचित हो उन सब के लिए पाद्य आदि समर्पित किए। उस समय नंद गोकुल विभिन्न प्रकार की वस्तुओं तथा गोप बंधुओं से परिपूर्ण हो रहा था। वहां कोई किसी के शब्द को नहीं सुन सकता था। साक्षात कुबेर ने श्री कृष्ण की प्रसन्नता के लिए वहां तीन मुहूर्त तक स्वर्ण की वर्षा करके गोकुल को सोने से भर दिया। नंद की यह संपत्ति देखकर उनके सभी भाई बंधु लज्जा से नतमस्तक हो गए। उन्होंने अपने कौतूहल को छिपा लिया। नंद जी ने नित्य कर्म करके पवित्र होकर दो धुले वस्त्र धारण किए। चंदन, अगुरु, कस्तूरी और केसर से अपने ललाट आदि अंगों में तिलक किया। इसके बाद गर्ग जी तथा मुनीश्वरों की आज्ञा लेकर व्रजेश्वर नंद दोनों पैर धोकर सोने के मनोहर पीढ़े पर बैठे। उन्होंने श्री विष्णु का स्मरण करके आचमन किया। फिर ब्राह्मणों से स्वस्ति वाचन कराकर वेदोक्त कर्म का संपादन करने के अनंतर बालक को भोजन कराया। आनंद मगन हुए नंद जी ने मुनिवर गर्ग के कथनानुसार शुभ बेला में बालक का मंगलमय नाम रखा कृष्ण। इस प्रकार जगदीश्वर को सघृत भोजन कराकर उनका नामकरण करने के अनंतर नंद राय ने बाजे बजवाए और मंगल कृत्य करवाए। उन्होंने ब्राह्मणों को प्रसन्नता पूर्वक अनेक प्रकार के स्वर्ण, अनेक प्रकार के धन, भक्ष्य पदार्थ और वस्त्र दिए। बंदीजनों और भिक्षुकों को इतनी अधिक मात्रा में उन्होंने स्वर्ण बांटा कि स्वर्ण के भारी भार से अक्रांत होने के कारण वे सब के सब चल नहीं पाते थे। ब्राह्मणों, बंधुजनों और विशेषतः भिक्षुकों को भी उन्होंने पूर्णतया मनोहर मिष्ठान का भोजन कराया। उस समय नंद गोकुल में बड़े जोर जोर से निरंतर यही शब्द सुनाई देता था कि दो और दो, खाओ खाओ। परिपूर्ण रत्न, वस्त्र, आभूषण, मूंगे, स्वर्ण स्वर्ण पात्र वहां ब्राह्मणों को बांटे गए। व्रजराज नंद ने गर्ग जी के पास जाकर विनय पूर्वक अपनी इच्छा प्रकट की और नम्रता पूर्वक उनके शिष्यों को तथा शेष द्विजों को स्वर्ण के अनेक भारपूर्ण मात्रा में प्रदान किए। श्री नारायण जी कहते हैं, नारद, श्री हरि को गोद में लेकर गर्ग जी एकांत स्थान में गए और बड़ी भक्ति एवं प्रसन्नता से उन परमेश्वर को प्रणाम करके उनकी स्तुति करने लगे। उस समय उनके नेत्रों में आंसू बह रहे थे, शरीर में रोमांच सा आ गया था, मस्तक भक्ति भाव से झुक गया था और श्री कृष्ण चरणार विंदों में दोनों हाथ जोड़कर वे इस प्रकार बोल रहे थे।
गर्ग जी ने कहा, हे श्री कृष्ण, हे जगन्नाथ, हे भक्त भय भंजन, आप मुझ पर प्रसन्न होइए। हे परमेश्वर, मुझे अपने चरण कमलों की दास्य भक्ति दीजिए। भक्तों को अभय देने वाले गोविंद, आपके पिताजी ने मुझे बहुत सा धन दिया है, किंतु उस धन से मेरा क्या प्रयोजन है? आप मुझे अपनी अविचल भक्ति प्रदान कीजिए। हे प्रभु, अणिमादि सिद्धियों में, योग साधकों में, अनेक प्रकार की मुक्तियों में, ज्ञान तत्व में अथवा अमरत्व में मेरी तनिक भी रुचि नहीं है। इंद्रपद, मनुपद तथा चीरकाल तक स्वर्गलोक रूपी फल के लिए भी मेरे मन में कोई इच्छा नहीं है। मैं आपके चरणों की सेवा छोड़कर कुछ नहीं चाहता। सालोक्य, सारष्टि, सारूप्य, सामीप्य और एकत्व, ये पांच प्रकार की मुक्तियां सभी को अभिष्ट हैं। परंतु हे परमात्मन, मैं आपके चरणों की सेवा छोड़कर इनमें से किसी को भी ग्रहण नहीं करना चाहता। मैं गोलोक में अथवा पाताल में निवास करूं, ऐसा भी मेरा मनोरथ नहीं है। परंतु मुझे आपके चरणारविंदों का निरंतर चिंतन होता रहे, यही मेरी अभिलाषा है। कितने ही जन्मों के पुण्य के फल का उदय हुआ, जिससे भगवान शंकर के मुख से मुझे आपके मंत्र का उपदेश प्राप्त हुआ। उस मंत्र को पाकर मैं सर्वज्ञ और समदर्शी हो गया हूँ। सर्वत्र मेरी अबाध गति है। कृपा सिंधु, हे दीन बंधु, मुझ पर कृपा कीजिए, मुझे अभय देकर अपने चरण कमलों में रख लीजिए। फिर मृत्यु मेरा क्या करेगी? आपके चरणारविंदों की सेवा से ही भगवान शंकर सबके ईश्वर, मृत्युंजय, जगत का अंत करने वाले तथा योगियों के गुरु हुए हैं। हे ब्राह्मण, जिनके एक दिन में चौदह इंद्रों का पतन होता है, वे जगत विधाता ब्रह्मा आपके चरण कमलों की सेवा से ही उस पद पर प्रतिष्ठित हुए हैं। आपके चरणों की सेवा करके ही धर्मदेव समस्त कर्मों के साक्षी हुए हैं। सुदुर्जय काल को जीतकर सबके पालक और फलदाता हुए हैं। आपके चरणारविंदों की सेवा के प्रभाव से ही सहस्त्र मुखों वाले शेषनाग संपूर्ण विश्व को सरसों के एक दाने की भांति सिर पर धारण करते हैं। ठीक उसी तरह जैसे भगवान शिव कंठ में विषय धारण करते हैं, जो संपूर्ण संपदाओं की सृष्टि करने वाली तथा देवियों में प्रातपरा हैं, वे लक्ष्मी देवी अपने केश कलापों से आपके चरणों का मार्जन करती हैं। जो सबकी बीज रूपा है, वे शक्ति स्वरूपिणी प्रकृति आपके चरण कमलों का चिंतन करते करते उन्हीं में तत्पर हो जाती हैं।
हे प्रभु, आपकी अंशभूता तथा आपके ही तुल्य तेजस्विनी राधा आपके वक्ष स्थल में स्थान पाकर भी आपके चरणों की सेवा करती हैं। फिर दूसरे की क्या बात है? हे ईश, जैसे शिव आदि देवता और लक्ष्मी आदि देवियाँ आपसे स्नात हैं, उसी तरह मुझे भी स्नात कीजिए, क्योंकि ईश्वर की सब पर समान कृपा होती है। हे नाथ, मैं घर को नहीं जाऊँगा, आपका दिया हुआ यह धन भी नहीं लूँगा। मुझ अनुरागी सेवक को अपने चरण कमलों की सेवा में रख लीजिए। इस प्रकार स्तुति करके गर्ग जी नेत्रों से आँसू बहाते हुए श्री हरि के चरणों में गिर पड़े और ज़ोर ज़ोर से रोने लगे। उस समय भक्ति के उद्रेक से उनके शरीर में रोमांच हो आया था। गर्ग जी की बात सुनकर भक्त वत्सल श्री कृष्ण हंस पड़े और बोले, मुझमें तुम्हारी अविचल भक्ति हो। जो मनुष्य गर्ग जी द्वारा किए गए इस स्त्रोत का तीनों संध्याओं के समय पाठ करता है, वह श्री हरि के सुदृढ़ भक्ति दास्य भाव और उनकी समृद्धि का सौभाग्य अवश्य प्राप्त कर लेता है। इतना ही नहीं, वह श्री कृष्ण भक्तों की सेवा में तत्पर हो, जन्म, मृत्यु, जरा, रोग, शोक और मोह आदि के संकट से पार हो जाता है। श्री कृष्ण के साथ रहकर सदा आनंद भोगता है और श्री हरि से कभी उसका वियोग नहीं होता। भगवान नारायण कहते हैं कि नारद, श्री हरि की इस प्रकार स्तुति करके गर्ग मुनि ने उन्हें नंद जी को दे दिया और प्रसन्नता पूर्वक कहा, हे गोपराज, अब मैं घर जाता हूँ, आज्ञा दो। अहो, कैसी विचित्र बात है कि संसार मोह जाल से जकड़ा हुआ है, जैसे समुद्र में फेन उठता और मिटता रहता है, उसी प्रकार इस भवसागर में मनुष्यों को संयोग और वियोग का अनुभव होता रहता है। गर्ग जी की यह बात सुनकर नंद जी उदास हो गए, क्योंकि साधु पुरुषों के लिए सतपुरुषों का वियोग मरण से भी अधिक कष्टदायक होता है। संपूर्ण शिष्यों से घिरे हुए मुनिवर गर्ग जब जाने को उद्धत हुए, तब रोते हुए नंद आदि सब गोप गोपियों ने अत्यंत प्रीतिपूर्वक विनीत भाव से उन्हें प्रणाम किया। उन सबको आशीर्वाद देकर मुनि श्रेष्ठ गर्ग सानंद मथुरा को पधारे। ऋषि मुनि तथा प्रिय बंधु वर्ग सभी धन से संपन्न हो प्रसन्न मन से अपने अपने घरों को गए। समस्त बंदीजन भी पूर्ण मनोरथ होकर अपने घर को लौट गए। उन सबको मीठे पदार्थ, वस्त्र, उत्तम श्रेणी के अश्व तथा सोने के आभूषण प्राप्त हुए थे। गले तक भोजन करके तृप्त हुए भिक्षुकगण बड़ी प्रसन्नता के साथ अपने घर को लौटे। वे स्वर्ण और वस्त्रों के भारी भार से थक कर चलने में असमर्थ हो गए थे। कोई धीरे धीरे चलते, कोई विश्राम के लिए धरती पर सो जाते और कुछ लोग मार्ग में उठते बैठते जाते थे।
कोई वहाँ सानंद हँसते हुए टिक जाते थे। कपर्दकों तथा अन्य वस्तुओं के जो बहुत से शेष भाग बच गए थे, उन्हें कुछ लोग ले लेते थे, कुछ लोग खड़े हो दूसरों को वे वस्तुएँ दिखाते थे। कुछ लोग नृत्य करते थे और कितने ही लोग वहाँ गीत गाते थे। कोई अनेक प्रकार की प्राचीन गाथाएँ कहते थे। राजा मरुत, श्वेत, सगर, मानधाता, उत्तानपाद, नहुष और नल आदि की जो कथाएँ हैं, उन्हें सुनाते थे। श्री राम के अश्वमेघ यज्ञ की तथा राजा रतिन देव के दान कर्म की गाथाएँ गाते थे। कोई ठहर ठहर कर और कोई सो सो कर यात्रा करते थे। इस प्रकार सब लोग प्रसन्नता पूर्वक अपने अपने घरों को गए। हर्ष से भरे हुए नंद और यशोदा दोनों दंपति बाल कृष्ण को गोद में लेकर कुबेर भवन के समान रमणीय अपने भव्य भवन में रहने लगे। इस प्रकार वे दोनों बालक शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की कला की भांति बढ़ने लगे। अब वे गौओं की पूंछ और दीवार पकड़ पकड़ कर खड़े होने लगे। थोड़ा थोड़ा उन्होंने चलना सीख लिया था। प्रतिदिन आधा शब्द या चौथाई शब्द बोल पाते थे। मुने आँगन में चलते हुए वे दोनों भाई माता पिता का हर्ष बढ़ाने लगे, उनकी खुशियाँ बढ़ाने लगे। कोई भी नन्ना बालक जब पहली बार तुतलाकर कोई शब्द बोलता है या शब्द बोलना सीखता है, पहली बार अपने नन्हे नन्हे कदम बढ़ाना सीखता है, खड़ा होना चलना सीखता है तो उसके माता पिता को जो खुशी मिलती है, वही खुशी, वही अपार प्रसन्नता नंद जी और यशोदा जी को भी हो रही थी। अब बालक श्री हरि दो एक पग चलने में समर्थ हो गए। घर में और आँगन में घुटनों के बल से चलने फिरने लगे। संकर्षण की अवस्था बालक श्री कृष्ण से एक साल अधिक थी। वे दोनों भाई माता पिता का आनंद वर्धन करते हुए, अर्थात उनकी खुशियाँ बढ़ाते हुए दिन प दिन बड़े होने लगे। माया से शिशु रूपधारी वे दोनों बालक गोकुल में विचरते हुए अच्छी तरह चलने में समर्थ हो गए। अब वे साफ़ साफ़ शब्द भी बोल लेते थे। हे मुने, गर्ग जी मथुरा में वसुदेव जी के घर गए। उन्होंने पुरोहित जी को प्रणाम किया और अपने दोनों पुत्रों का कुशल समाचार पूछा। गर्ग जी ने उनका कुशल मंगल सुनाया और नामकरण संस्कार के महान उत्सव की चर्चा की। वह सब सुनने मात्र से वसुदेव जी आनंद के आंसुओं में डूब गए। देवकी जी बड़े प्रेम से बारंबार बच्चों का समाचार पूछने लगी। वे आनंद के आँसू बहाती हुई बार बार रोने लगती थी। गर्ग जी उन दोनों दंपतियों को आशीर्वाद दे सानंद अपने घर को गए। इधर देवकी जी और वसुदेव जी भी अपने घर में निवास करने लगे। नारद, जिस कल्प में यह कथा घटित हुई थी, उस समय तुम पचास कामनियों के पति गंधर्वराज उपबरहन के नाम से प्रसिद्ध थे। वे सब सुंदरियाँ तुम्हें प्राणों से बढ़कर प्रिय मानती थी और तुम श्रृंगार में निपुण नव युवक थे।
उसके बाद ब्रह्मा जी के शाप से एक द्विज की दासी के पुत्र हुए। उसके बाद वैष्णवों के जूठन खाने से अब तुम ब्रह्मा जी के पुत्र हुए हो। श्री हरि की सेवा से सर्वदर्शी और सर्वज्ञ भी हो गए हो तथा पूर्व जन्म की बातों को स्मरण करने में भी समर्थ हो। श्री कृष्ण का यह चरित्र उनके नामकरण और अन्नप्राशन आदि का वृतांत कहा गया है। यह जन्म, मृत्यु और जरा का नाश करने वाली है। अब उनकी अन्य लीलाएँ बता रहा हूँ, सुनो। अब नारायण मुनि ने देवर्षि नारद से नटखट कान्हा जी की जिन जिन बाल लीलाओं का वर्णन किया, जैसे कि यशोदा के यमुना स्नान के लिए जाने पर श्री कृष्ण द्वारा दही, दूध, माखन आदि को खा जाना तथा बर्तनों को फोड़ना, यशोदा का उन्हें पकड़कर वृक्ष से बांधना, वृक्षों का गिरना और इससे आगे की जो भी कथाएँ, जो भी लीलाएँ हैं, उन्हें आप अगले आने वाले अध्याय में सुनेंगे। आज का अध्याय यहीं समाप्त होता है। आइए अब सुनते हैं श्री कृष्ण चालीसा।
बंशी शोभित कर मधुर, नील जलद तन श्याम। अरुण अधर जनु बिंब फल, नयन कमल अभिराम। पूर्ण इंद्र अरविंद मुख, पीताम्बर शुभ साज। जय मन मोहन मदन छवि, कृष्ण चंद्र महाराज। जय यदुनंदन जय जगवंदन, जय वसुदेव देव की नंदन। जय यशोदासुत नंद दुलारे, जय प्रभु भक्तन के दृग तारे। जय नट नागर नागन थैया, कृष्ण कन्हैया धेनु चरैया। पुनि नख पर प्रभु गिरिवर धारो, आओ दीनन कष्ट निवारो। वंशी मधुर अधर धरि टेरो, होवे पूर्ण विनय यह मेरो। आओ हरि पुनि माखन चाखो, आज लाज भारत की राखो। गोल कपोल चिबुक अरुणारे, मृदु मुस्कान मोहिनी डारे। राजित राजीव नयन विशाला, मोर मुकुट वैजंती माला। कुंडल श्रवण पीठ पट आछे, किंकणी का छनि काछे। नील जलज सुंदर तनु सोहे, छवि लखी सुर नर मुनि मन मोहे। मस्तक तिलक अलख घुंघराले, आओ कृष्ण बांसुरी वाले। करि पय पान पूत नहीं तार्यो, अका बका कागा सुर मार्यो। मधुवन जलत अगिन जब ज्वाला, भय शीतल लख तहि नंद लाला। सुरपति जब ब्रज चढ़यो रिसाई, मूसर धार वारी वर्षाई। लगत लगत व्रज चहन बहायो, गोवर्धन नख धारे बचायो। लखिय सुदामन ब्रह्म अधिकाई, मुख मह चौदस भुवन दिखाई। दुष्ट कंस अति उधम मचायो, कोटि कमल जब फूल मंगायो। नाथी काली यही तब तुम लीन्हे, चरण चिन्ह दे निर्भय किन्हे। करि गोपिन संग रास विलासा, सबकी पूरण करी अभिलाषा। केतिक महासुर संहार्यो, कंस ही केस पकड़ी दे मार्यो। मात पिता की बंदी छुड़ाई, उग्रसेन कहाँ राज दिलाई। मही से मृतक छहु सुत लायो, मातु देव की शोक मिटायो। भौमासुर मुर दैत्य संहारे, लाए षट दश सहस कुमारे। दैवी मही तृण चीर सहारा, जरा सिंधु राक्षस कहाँ मारा। असुर बकासुर आदिक मार्यो, भक्तन के तब कष्ट निवार्यो। दीन सुदामा के दुख टार्यो, तंदुल तीन मूठ मुख डार्यो। प्रेम के साग विदुर घर मांगे, दुर्योधन के मेवा त्यागे। लखी प्रेम की महिमा भारी, ऐसे श्याम दीन हितकारी। भारत के पारत रथ हाँके, लिए चक्र कर नहीं बलता के। निज गीता के ज्ञान सुनाए, भक्तन हृदय सुधा वर्षाए। मीरा थी ऐसी मत वाली, विष पी गई बजा कर ताली।
राना भेजा सांप पिटारे, शालिग्राम बने बनवारी। निजी माया तुम विधि ही दिखाओ, उरते संशय सकल मिटाओ। तब शत निंदा करी तत्काला, जीवन मुक्त भयो शिशुपाला। जब ही द्रौपदी टेर लगाए, दीनानाथ लाज अब जाए। तुरही वसन बने नंद लाला, बढ़े चेर भई अरि मुँह काला। असनाथ के नाथ कन्हैया, डुबत भंवर बचावत नैया। सुंदर दास आस उर धारे, दया दृष्टि कीजे बनवारे। नाथ सकल मम कुमति निवारो, क्षमहु बेगी अपराध हमारे। खोलो पट अब दर्शन दीजे, बोलो कृष्ण कन्हैया की जय। बोलो कृष्ण कन्हैया की जय, बोलो कृष्ण कन्हैया की जय।
यह चालीसा कृष्ण का पाठ करे उर्धारी, अष्ट सिद्धि नवनिधि फल लही पदारथ चारी। बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय, राधा रानी की जय, सर्व देवी देवताओं की जय। उम्मीद करती हूँ आज की यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे। आपका मंगल हो।